मैं डॉक्टर सुभाष चंद, श्री गोविंद सिंह गुर्जर राजकीय महाविद्यालय नसीराबाद के ई कंटेंट लेक्चर में आपका स्वागत करता हूँ। आज हम बात करेंगे पर्यावरण और भील, अर्थात भारत की एक प्रमुख जनजाति है भील। उसके बारे में बात करेंगे कि भील जनजाति ने किस प्रकार पर्यावरण से सह संबंध बनाते हुए अपना जीवन यापन कर रहे हैं। तो हम देखते हैं कि जो भील जनजाति है वो संथाल और गोंड जनजाति के बाद भारत की तीसरी सबसे प्रमुख और बड़ी जनजाति है। अगर हम इनका निवास क्षेत्र देखें तो भील मुख्यतः गुजरात, राजस्थान और मध्य प्रदेश के पहाड़ी और जंगली भागों में निवास करते हैं। भारत में जो भीलों की जनसंख्या है वो लगभग 28 लाख है। अगर हम बात करें कि भील शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुई तो द्रविड़ शब्द है बिल, विल्वर, तमिल भाषा में विल्वर। विल्वर शब्द का जो शाब्दिक अर्थ है वो है धनुर्धारी। अर्थात जो भील जनजाति है उसका जो नामकरण है वो इसी धनुषधारी धनुर्धारी अर्थात धनुष बाण लेकर ये लोग रहते हैं। अगर हम देखें तो भारत के जितने भी प्राचीन भारतीय ग्रंथ हैं जैसे रामायण और महाभारत, इनमें भी भीलों का उल्लेख मिलता है। महाभारत में तो जो एकलव्य है वो भील अपनी धनुर्विद्या के लिए जाना जाता था। तो अगर हम इनका निवास स्थान देखें तो मूलतः ये विंध्याचल, सतपुड़ा और अरावली इन पर्वतों के पर्वतीय भागों में निवास करते हैं। इनका निवास क्षेत्र गुजरात, राजस्थान, पश्चिमी मध्य प्रदेश और उत्तरी महाराष्ट्र तक विस्तृत है। ये जो क्षेत्र है इसमें प्रवाहित होने वाली जो नदियाँ हैं वो चंबल, माही, बनास, ये मुख्य नदियाँ हैं। और इस क्षेत्र में जो तापमान है लगभग अगर हम देखें तो ग्रीष्म ऋतु का जो औसत तापमान है, मासिक तापमान, वो 35 डिग्री सेंटीग्रेड और शीत ऋतु का जो औसत मासिक तापमान है वो 18 डिग्री सेल्सियस पाया जाता है। अर्थात यहाँ की जो जलवायु है वो उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु है। यहाँ पर अगर वर्षा देखें तो जून से सितंबर माह तक यहाँ वर्षा होती है, मानसूनी वर्षा होती है। और वर्षा का जो औसत है वो 50 से 100 सेंटीमीटर के मध्य पाया जाता है। ये जो भीलों का निवास क्षेत्र है, यहाँ पर 25 से 30 प्रतिशत क्षेत्र में वन पाए जाते हैं। तो इस तरह हम देखते हैं कि जो भीलों का निवास क्षेत्र है वहाँ पर पतझड़ी वनस्पति पाई जाती है। कुछ जो मानव शास्त्री हैं वो भील जनजाति को प्राक द्रविड़ जातियों में से मानते हैं। कुछ मानव शास्त्री इन्हें मुंडा जाति के वंशज भी मानते हैं, क्योंकि इनकी जो भाषा है उसमें मुंडारी शब्द का प्रयोग अधिक होता है। जो बी एस गुहा महोदय हैं वो उन्हें प्रोटो ऑस्ट्रोलाइड प्रजाति से संबंधित मानते हैं। और अधिकांशतः जो मानव शास्त्री हैं वो इनका उद्गम भारत में ही मानते हैं। अर्थात जो भील जनजाति है वो भारत की मूल मानव जाति है। अगर हम देखें तो भील जो जनजाति है इसमें बहुत सारी उपजातियाँ पाई जाती हैं। अब हम बात करते हैं कि इनके शारीरिक लक्षण किस प्रकार के होते हैं। अगर हम शारीरिक लक्षणों की बात करें तो भील जो हैं वो मध्यम कद वाले और हृष्ट पुष्ट लोग होते हैं। इनका जो रंग है वो आप कह सकते हैं कि गहरे काले से ताम्र के समान, या आप कह सकते हैं कि सामान्य भारतीय का जो कलर है वैसा ही इनका रंग होता है, ख़ास तौर पर ताम्र के समान होता है। अब जो इनकी अगर बाल देखें तो बाल रूखे, आँखें काली, जबड़ा कुछ बाहर निकला हुआ, हाथ और पैरों की जो हड्डियाँ हैं थोड़ी मोटी, पुरुषों की अपेक्षा जो स्त्रियाँ हैं भील स्त्रियाँ वो सुंदर होती हैं, उनका शरीर सुगठित और सुडौल होता है। अगर हम देखें कि इनकी बस्तियाँ या घर किस प्रकार के हैं तो भीलों के जो गांव हैं या बस्तियाँ हैं वो सामान्यतः ऊंचे स्थानों पर बसे हुए होते हैं और घर जो है वो स्थानीय रूप से प्राप्त सामग्रियों के प्रयोग से ही ये घर बनाते हैं या झोंपड़ियाँ बनाते हैं। भीलों के जो गांव हैं वो सामान्यतः छोटे होते हैं, लगभग 20 से 200 झोंपड़ियों वाले होते हैं।
ख़ास तौर पर ये पहाड़ी ढालों, जंगलों और नदियों के किनारे दूर दूर तक फैले हुए होते हैं। बहुत सी झोंपड़ियाँ मिलकर पाल कहलाती हैं और भीलों का जो घर है उसको हम कू कहते हैं। इसकी जो घर है वो आयताकार होते हैं, इसकी दीवारें बांसों और पत्थरों से बनी होती हैं, फर्श मिट्टी का होता है, छत खपरेल या घास फूस की बनाई जाती है। जो एक गाँव में एक ही गोत्र के लोगों की जो झोंपड़ियाँ होती हैं उन्हें फना कहते हैं और फना के समूह को पाल या गाँव कहते हैं। इस तरह हम देखते हैं कि एक मकान में दो या तीन कमरे, आँगन और बरामदा होता है। आँगन में घरेलू सामान रखा जाता है और बरामदे में पशु बांधे जाते हैं। अब हम देखते हैं कि इनके पास जो उपकरण किस प्रकार के होते हैं। अगर हम कृषि उपकरणों की बात करें तो अति प्राचीन ढंग के उपकरण जैसे लकड़ी का हल, कुदाल, फावड़ा, खुरपी, कुल्हाड़ी। कुल्हाड़ी इनके लिए बहुत उपयोगी होती है क्योंकि चाहे घर बनाना हो, वनों से लकड़ी काटनी हो या शिकार करना हो, सभी कार्यों में कुल्हाड़ी का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा जो मुख्य औजार हैं वो है धनुष बाण। धनुष बाण से शिकार और मछलियों को फंसाने के लिए जाल का भी ये उपयोग करते हैं। अगर हम देखें इनकी अर्थव्यवस्था तो आर्थिक दृष्टि से अगर हम देखें तो भील लोग अपनी जीविका के लिए पशुचारण करते हैं और एक वनों से कंदमूल फल एकत्रित करते हैं और शिकार करते हैं। हालाँकि अभी ये कुछ समय से ये पशुपालन और कृषि कार्य भी स्थायी रूप से करने लगे हैं। ये लोग अपने परिवार के भरण पोषण के लिए कुछ मोटे अनाज, साग सब्जियाँ और पशुओं के लिए चारे की फसलें उगाते हैं। क्योंकि इनकी जो कृषि है वो बड़े आदिम ढंग से करते हैं, भूमि बहुत ज़्यादा उपजाऊ नहीं है और भू जो कृषि है वो मानसूनी वर्षा पर निर्भर करती है। इस कारण से जो औसत उपज है वो बहुत कम प्राप्त होती है। तो खाद्यान्नों की जो कमी पूर्ति करने के लिए ये वनों से कंदमूल, फल फूल वस्तुएँ एकत्रित करते हैं और जंगली पशुओं और पक्षियों का शिकार करते हैं।
ये अब बाजार आधारित व्यापारिक फसलें भी बोने लगे हैं, ख़ास तौर पर तंबाकू, मूंगफली और कपास। इनके जो भोजन है, अगर हम भोजन की बात करें तो भोजन में मुख्य रूप से मोटे अनाज, मक्का है, ज्वार है, बाजरा है, चना, मूंग, उड़द, कुटकी, साग सब्जियाँ, पशुओं का मांस, कंदमूल फल, ये इस्तेमाल करते हैं या पकड़ी हुई मछलियाँ। भील लोग मदिरा के बड़े प्रेमी होते हैं, शराब बहुत अधिक पीते हैं और ये उत्सवों के अवसर पर सामान्यतः शराब पीते हैं और मांसाहारी भोजन करते हैं। अब हम बात करते हैं कि ये वस्त्र किस प्रकार के पहनते हैं। यहाँ क्योंकि जैसा हमने पहले देखा कि उष्ण कटिबंधीय मानसूनी जलवायु है, तो गर्म जलवायु होने के कारण भीलों को कपड़े की बहुत कम आवश्यकता पड़ती है। ये सामान्यतः सूती वस्त्र पहनते हैं और वस्त्रों के आधार पर इनको दो भागों में बांटा जा सकता है, दो वर्गों में बांटा जा सकता है। लंगोटिया भील, अर्थात इसमें जो पुरुष है वो कमर में लंगोटी पहनते हैं और स्त्रियां सिर्फ लहंगा पहनती हैं। दूसरा है पोतीदा भील। पोतीदा भील धोती, कुर्ता या कमीज पहनते हैं और स्त्रियां जो हैं वो घाघरा और ब्लाउज पहनती हैं। अगर हम देखें तो जो लंगोटिया भील हैं इनकी संख्या मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में काफ़ी अधिक है और जो पोतीदा भील हैं उनकी संख्या राजस्थान में बहुत अधिक है। अगर हम बात करें आभूषणों की तो स्त्रियां पीतल, तांबा या गिलट के कुछ आभूषण पहनती हैं। हाथी दांत की चूड़ियाँ, पैर में चांदी के कड़े, हाथ में चांदी के कड़े, गले में चांदी की हंसली, उंगलियों में चांदी के छल्ले और कई पुरुष चांदी या लोहे के कड़े भी पहनते हैं। अब हम बात करते हैं कि जो भील जनजाति हैं उनकी सामाजिक व्यवस्था किस प्रकार की या सामाजिक संगठन किस प्रकार का होता है। अगर हम देखें तो भील समाज पितृसत्तात्मक समाज है और इनकी जो सामाजिक व्यवस्था है वो बड़ी संगठित है। भीलों में संयुक्त परिवार प्रथा है, पिता घर का मुखिया होता है और सभी सदस्यों को पिता का निर्देश मानना पड़ता है।
जब भी लड़का, परिवार का लड़का वयस्क हो जाता है और शादी हो जाती है तो वो परिवार से अलग रहने लगता है। लेकिन जितने भी सामाजिक कार्य हैं, जब तक पिता जीवित है, वो सभी कार्य पिता के निर्देश में ही पूरे करने होते हैं। दूसरा, अगर हम देखें तो गाँव में लगभग एक ही वंश के लोग रहते हैं और इनके जो मुखिया है, गाँव का मुखिया, उसको तदवी या वंशाऊ कहते हैं। दूसरा, ये भील जनजाति के जो लोग हैं वो छोटे-छोटे समूहों में विभक्त हैं। इन्हें हम अटक या औदाक गोत्र या कुल कहते हैं। और एक ही अटक के सदस्य एक ही पुरखे के वंशज होने के कारण अंतर्विवाह नहीं करते, अर्थात भील लोगों में बहिर्विवाह प्रथा है। दूसरा, विवाह में इनके एक और प्रथा है जिसमें कन्या का मूल्य देना पड़ता है और जो कन्या का मूल्य चुकाना पड़ता है, इस प्रथा को ढाया या दाया कहते हैं। ये लड़की का पिता लेता है। दूसरा, विवाह में पत्नी की मृत्यु होने के बाद उसकी छोटी बहन से देवर, अगर भाई का डेथ हो जाती है तो देवर भौजाई के जो विवाह प्रथा है वो काफ़ी प्रचलित है। गरीब होने के कारण कई बार क्या होता है कि जो वधू मूल्य देने में सक्षम नहीं है तो कन्या अप, अपहरण अपहरण करके विवाह कर लिया जाता है। दूसरा, जो साहसी और निडर या वीर है उसको उसकी वीरता को देखते हुए उसकी उसको लड़की चुनने की आज़ादी मिल जाती है और वो विवाह कर लेता है। इनमें बाल विवाह की कुप्रथा बिल्कुल नहीं है। दूसरा, ये लोग बहुत मेहनती, ईमानदार होते हैं और ये चोरी करना पाप समझते हैं। लड़के और लड़की का जो विवाह है वो लड़का जब 21 साल से बड़ा हो जाए और लड़की 18 साल की हो जाती है तो विवाह किया जाता है। अब दूसरी बात यह है कि ये न केवल साहसी, निडर, ईमानदार और मेहनती होते हैं, बल्कि ये स्वामी भक्त भी होते हैं, शपथ के पक्के होते हैं और केसरिया नाथ में चढ़ी केसर का पानी पीकर ये कभी झूठ नहीं बोलते और घर में आए अपने शत्रु का सम्मान भी करते हैं।
ये इकलौती ऐसी जनजाति है जिसका मेवाड़ राज्य के जो चिन्ह में एक और राजपूत तो दूसरी ओर भील की आकृति बनी है, अर्थात इनको मेवाड़ का जो राज्य चिन्ह है उसमें भी जगह मिली हुई है। जब भी कोई मुश्किल समय होता है या आपातकाल होता है तो ये ढोल बजाकर इकट्ठे हो जाते हैं और फायरे फायरे का रणघोष करते हैं। जो छोटा गांव है उसको पाल और बड़े गांव को ये फाल कहते हैं। पाल का जो मुखिया है उसको गमेती कहा जाता है और जो मार्गदर्शक होता है उसको ये बुलावा कहते हैं। यदि कोई भील किसी सैनिक के घोड़े को मार देता है तो उसे पखरिया कहते हैं और पखरिया को भील समाज में बड़ी इज्जत मिलती है। दूसरा, अगर रीति रिवाज देखें इनके तो भीलों में जो देवी देवताएं हैं उनकी पूजा की जाती है और इसके अलावा ये भूत प्रेत में विश्वास रखते हैं। ये हिंदुओं के समान ही बिल्कुल इनका जो धर्म है हिंदू धर्म के बिल्कुल समान है, क्योंकि हिंदुओं के जितने भी देवी देवता हैं, महादेव हैं, राम हैं, दुर्गा माता है, हनुमान जी हैं, गणेश जी हैं या शीतला माता जी हैं, इनको पूजते हैं ये। दूसरा, मृत्यु के बाद ये मृतक को जलाते हैं और हिंदुओं की तरह ही पूरे कर्मकांड करते हैं। ये इनका जो त्यौहार है वो होली बहुत प्रमुख त्यौहार होता है। अब हम देखते हैं कि इनकी अर्थव्यवस्था किस प्रकार की है। अगर हम अर्थव्यवस्था की बात करें तो ये बहुत निर्धन होते हैं और पशुपालन और कृषि करते हैं। लगभग जो है ये स्थानांतरित कृषि करते हैं। अगर स्थानांतरित कृषि पहाड़ी ढालों पर की जाती है तो उसे चिमाता कहते हैं और मैदानी भागों में वनों को काटकर भूमि में चावल, मक्का, ज्वार, बाजरा, मिर्ची की खेती को दजिया कहते हैं। दूसरा, जो पुरुष हैं वो तालाबों में मछली पकड़ते हैं, वनों में तीर कमान की सहायता से जंगली पशुओं का शिकार करते हैं और स्त्रियां वनों से कंदमूल, फल, शहद, पत्तियां, पेड़ों की जड़ें ये एकत्रित करती हैं। ये लोग गाय, भैंस, भेड़, बकरी और मुर्गी भी पालते हैं। आजकल अगर हम देखें तो इनकी अर्थव्यवस्था में शहरी संपर्क होने के कारण ये शहरों में श्रमिक के तौर पर और लकड़हारे के तौर पर अपना कार्य करते हैं।
अब हम बात करते हैं कि इनका जो है, जो भी सामाजिक संगठन हमने देखा, रीति रिवाज देखा या अर्थव्यवस्था देखी, तो ये लोग आज भी प्रकृति के साथ सहसंबंध बनाते हुए प्रकृति के साथ जीते हैं। हालांकि जो शहरी क्षेत्रों के लोगों से संपर्क होने के कारण ये अब इतने भोले नहीं रहे। इनमें भी शिक्षा का धीरे धीरे प्रसार हो रहा है और जो भारत सरकार की जो सुविधाएं हैं ये भी प्राप्त कर ये धीरे धीरे सामान्य जीवन व्यतीत करने लगे हैं। धन्यवाद।